So guys, आज की वीडियो को question है कि we need to find the number of zeros in factorial of 24 यानि कि 24 के factorial में हमें find करना है कि last में यानि कि जो trailing zeros होंगे वो कितने होंगे ठीक है? तो अगर आप इसमें manually करेंगे तो 24 into 23 यानि कि यह काफी लंबे जाने वाला है और last में आजाएगा हमारा 1 ठीक है? तो इतना तो हम multiply करेंगे नी तो हम कैसे पता कर सकते है इसमें कितने zeros होंगे So we know that guys, keep 5 into 2 क्या बनाता है? एक 0 बनाता है, make 1 0 तो हमें क्या दिखना होगा इसमें? multiple of 5 तो इसमें multiple of 5 कितने होंगे? तो आपको simply क्या करना है? आपको simply करना है 24 को 5 से divide करना है तो जो भी हमारा वो आएगा, basically number आएगा, क्या आएगा हमारा इसमें number? यानि कितने multiples होंगे इसमें हमारे? 4 होंगे, यानि कि हम directly कह सकते हैं इसमें कि हमारे there are 4 zeros in 24 factorial simple है, आपको बस यही करना है, आपको बस 5 के multiples देखने है और 5 के multiples देखने के लिए आपको simply multiply or divide कर देना है जो भी factorial है, तो जो भी हमारा इसमें वो निकलेगा quotient अगर divide करेंगे आप 24 को 5 से, तो क्या आएगा हमारा 4 आएगा 20 बार में और 4 reminder हो जाएगा, जो quotient होगा basically वो ही होगा हमारा number of zeros in factorial of any number टीक है, understood? so if you have any doubt, you can ask me in comment section and for more videos like this, please subscribe to our channel Arnand Kaksha till then, bye bye